आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेसन की बिल्कुल नए तरीके की सब्ज़ी जो बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बन जाती है, बहुत कम समय में बन जाती है। सिर्फ 10 मिनट में आप इस सब्ज़ी को बना लेंगे, लेकिन टेस्ट के तो क्या कहने, होटल की सब्ज़ी भी इसके सामने फीके लगेगी। शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी एक रिक्वेस्ट है, अगर आज आपको ये बेसन की सब्ज़ी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, मुझे सब्सक्राइब एंड फॉलो करना नहीं भूलें। सबसे पहले बेसन की सब्ज़ी बनाने के लिए हम लेंगे आधा कप बेसन का, भरा हुआ आधा कप बेसन का, और उसमें हम ऐड करेंगे दो टेबलस्पून तेल के। अगर आपको आपकी बेसन की सब्ज़ी सॉफ्ट चाहिए तो आप हमेशा उसमें तेल ऐड करें, तो जो आपके गट्टे रहते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। इसी तरीके के बहुत सारे टिप्स मैं आपको बताने वाली हूँ। वीडियो को ध्यान से देखें, बिल्कुल स्किप नहीं करें तो आपकी सब्जियाँ काफ़ी सारी बहुत टेस्टी और परफेक्ट बनेंगी। तो इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा मसाला, जो कि है गरम मसाला, और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा सा मिर्ची का पाउडर आधा चम्मच और पाव चम्मच हल्दी का पाउडर। साथ ही साथ मैं इसमें थोड़ा सा और टेस्ट लाने के लिए जीरे का पाउडर आधा टीस्पून और थोड़ी सी अजवाइन यूज़ करने वाली हूँ। अजवाइन से बेसन में एक अच्छा सा टेस्ट तो आता ही है, साथ ही साथ वो डाइजेस्ट करने में भी बहुत हेल्प करता है। तो अजवाइन हमेशा अपनी बेसन की रेसिपीज़ में डालें, बहुत ही टेस्टी बनती हैं। इसके बाद इसमें डालना है नमक स्वाद अनुसार, और ये है सूखे हुए नारियल का पाउडर। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ऐड करें, अदरवाइज़ स्किप कर दें, लेकिन इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसका हम अच्छे से एक डो बना लेंगे, यानी कि आटा गूंद लेंगे टिक्की के जैसा, जैसे कि हम टिक्की में बना टिक्की का आटा गूंद लेते हैं। ये इस तरीके का आटा गूंदना है। और अब एक रोलिंग बोर्ड ले लेना है, जिसके ऊपर मैं इसे इस तरीके से अच्छे से मसल लूँगी और एक लंबे से सिलेंडर में कन्वर्ट करके इसे इस तरीके से प्रेस करूँगी कि मुझे एक ट्रायंगल का शेप मिल जाए। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है। आप जब अपनी टिक्की इस तरीके से आटा गूंद लेते हैं तो आप टिक्कियों को गोल करके भी यूज़ कर सकते हैं फटाफट से। ये ऑप्शनल है इसे शेप देना, लेकिन अगर आप इसे इस तरीके से बनाते हैं तो आपकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा सुंदर बनेगी। जैसे ही आपका ये इस तरीके का शेप तैयार हो जाता है तो इसे ले लें, एक नाइफ़ ले लें, उसके ऊपर लगा दें थोड़ा सा ऑयल और इसे इस तरीके से कट कर लें ट्रायंगल्स में। ये देखिए ट्रायंगल्स कितने खूबसूरत लगते हैं। और फिर ऐसे ही ट्रायंगल्स सारे के सारे कट कर लें और इन ट्रायंगल्स को फ्राई कर लें दो से तीन मिनट तक मध्यम आंच पर। तेल पहले से ही मैंने गरम करने के लिए रख दिया है। अब मैं इन्हें फ्राई करने के लिए डालूंगी और सिर्फ दो से तीन मिनट तक मध्यम आंच पर फ्राई करूंगी।
और आपको अगर पता लगाना है कि आपके ट्रायंगल्स अंदर से हो गए या नहीं तो आपको इस तरीके से आपके ट्रायंगल्स फूले हुए लगेंगे, बाहर से थोड़े से एक्सपांड हो जाते हैं तो आप समझ लें कि आपके ट्रायंगल्स अंदर से भी कुक हो गए हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे और एक्सेस तेल को भी निकाल लेंगे। दो से तीन टेबलस्पून तेल पीछे रख देंगे ताकि हम उसमें हमारी सब्ज़ी बना लें। तो मैंने निकाल के थोड़ा सा तेल भी निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए, तीन टेबलस्पून तेल मैंने पीछे रख दिया है। ये है पेस्ट, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा लहसुन। ये चार इंग्रेडिएंट्स का पेस्ट मैंने बना लिया है। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाना है, बिल्कुल ही थोड़ा थोड़ा लेना है चारों को। अदरवाइज़ ये जो हमारा पुदीना होता है ज़्यादा क्वांटिटी में डल गया तो सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से इसे दो मिनट तक ही सेक लेना है, बिल्कुल दो मिनट से भी कम समय तक सिर्फ ज़रा सा सेकना है ताकि ये अच्छे से ऑयल में मिक्स हो जाए। और ऊपर से इसके ऊपर डाल देना है तकरीबन एक चौथाई कप बेसन का और फिर इसे अच्छे से भून लेना है। अब ये जो हमारे मसाले हैं बेसन के साथ भी भूनते रहेंगे। साथ ही साथ मैं इसमें फिर से ऐड करूँगी थोड़ा सा कोकोनट का पाउडर, तो इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ग्रेवी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे तब तक चलाना है जब तक कि जो हमारा बेसन है वो अच्छे से नीचे से बेस में पिंकिश नहीं हो जाता। ये देखिए, ये मेरा बेसन नीचे से बेस में पिंकिश हो गया है और अब मैं इस बेसन में मेरे मसाले डाल दूँगी। मैं इसे बहुत ज़्यादा हैवी, बहुत ज़्यादा मसालों वाला, बहुत ज़्यादा चीज़ों वाला नहीं बनाने वाली हूँ। तो इसमें ऐड करना है रेड चिलीज़ आधा टीस्पून, इसके बाद पाव टीस्पून ऐड करना है हल्दी का और साथ ही साथ थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देना है। तो ये बहुत ही बेसिक लेकिन बहुत टेस्टी ग्रेवी बनती है। आप इस ग्रेवी को बहुत सारी चीज़ों में, बहुत सारे जो हमारे सामान हैं, मिक्स वेज सब्ज़ी इस तरीके से बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये मसाले डाल लेने के बाद हमारा, जब हमारा बेसन इस तरीके से फूलने लगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा पिसा हुआ टमाटर का प्यूरे जो कि मैंने पहले से ही बना के रख दिया है। ये देखिए, ये इस तरीके से हम इसमें प्यूरे डाल देंगे फटाफट से। और फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करने वाले हैं तकरीबन एक चौथाई कप मलाई का। तो जब हम इसमें मलाई डालेंगे तो इस सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा रिचनेस आ जाएगी, यानी कि बहुत कम सामान में हम एक बहुत ही अच्छी सी रिच ग्रेवी बना लेंगे। साथ ही साथ बेसन हम ग्रेवी में भी यूज़ करेंगे और हमारे ट्रायंगल्स में भी। तो अब ये इस तरीके से हो गया है तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी ताकि जो हमारा बेसन है वो बहुत ही अच्छे से फूल जाए। पानी आप अपनी पसंद के हिसाब से कंसिस्टेंसी जैसी भी आप रखना चाहें वैसे ही रख सकते हैं। बिल्कुल पतली या तो फिर थोड़ी सी गाढ़ी या तो बिल्कुल गाढ़ी। तो इस तरीके से मैं थोड़ा सा और पानी ऐड कर दूँगी और फिर इसे सिम गैस पर दो मिनट के लिए रख दूँगी ताकि जो हमारा बेसन है वो बहुत ही अच्छे से फूल जाए। तो इसमें एक दो बबल्स आने के बाद मैं इसे ढक के दो मिनट तक रख दूँगी और फिर इसके बाद जो मेरे ट्रायंगल्स हैं वो इसमें ट्रांसफ़र कर दूँगी। ये मैं इसे ढक के एक या दो मिनट के लिए रख देती हूँ। तो आप देखेंगे कि ये किस तरीके से इसका तेल बहुत ही अच्छे से निकल आया है और अब इसमें ऐड कर देने हैं ट्रायंगल्स। तो ये ट्रायंगल्स इसमें डाल के आपने इसे एक या दो मिनट तक रख देना है ताकि ये पूरी ग्रेवी एब्जॉर्ब कर लें। फिर इसका पानी आप अपनी पसंद के हिसाब से एडजस्ट कर लें। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएँ। ये रेसिपी मेरे साथ इंस्टाग्राम पर मेरे अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। फिर मिलेंगे ऐसी ही आसान रेसिपी के साथ।